Hi guys, welcome to Creating Wealth. तो आज हम बात करेंगे T C I Express and Mahindra Logistic के क्वार्टर थर्ड के रिजल्ट्स के बारे में, किस तरीके से इनके जो है रिजल्ट्स आते हुए दिखे हैं और आगे आपको किस तरीके का बिहेवियर जो है स्टॉक्स पे देखने को मिल सकता है। तो बात करते हैं सबसे पहले T C I express की। तो T C I express की अगर आप इनकम की अगर बात करें तो कहीं ना कहीं आप देखेंगे तो इनकम जो है year on year, quarter on quarter दोनों तरीके से जो है बढ़ती हुई दिख रही है। ईयर ऑन ईयर भी, क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी आप देखेंगे तो दो सौ चौंसठ करोड़ से ईयर ऑन ईयर इनकम जो है दो सौ अट्ठासी करोड़ के आसपास होती हुई दिखी है, दो सौ अट्ठासी दो सौ उन्यासी के आसपास। एंड नाइन मंथ और नाइन मंथ के हिसाब से भी देखेंगे तो पाँच सौ अड़सठ सी आर से इनकम इनकी करीब सात सौ नवासी सी आर के आसपास होती हुई दिखी है। तो जबरदस्त जो है इनकम में जो है बढ़त देखने को मिल रही है। एंड uh, साथ के साथ अगर बात करें प्रॉफिटेबिलिटी की, तो प्रॉफिटेबिलिटी में भी देखेंगे तो आप year on year, quarter on quarter दोनों तरीके से जो है इनकी प्रॉफिटेबिलिटी भी जो है बढ़ती हुई दिख रही है। आप देखेंगे तो साढ़े तैंतीस करोड़ से करीब करीब पैंतीस करोड़ खड़ा है ईयर ऑन ईयर के हिसाब से। क्वार्टर ऑन क्वार्टर के हिसाब से भी देखेंगे तब भी जो है ग्रोथ देखने को मिल रही है। और नाइन मंथ और नाइन मंथ के हिसाब से देखेंगे तो जबरदस्त जो है ग्रोथ है, अट्ठावन सी आर के सामने अभी इस समय पे तिरानवे सी आर का जो है प्रॉफिट खड़ा हुआ है। एंड uh, साथ के साथ आप देखेंगे पिछले साल करीब करीब सौ सी आर के आसपास का जो है कंपनी ने प्रॉफिट पोस्ट किया था, तो अभी नौ महीने के अंदर आप देखेंगे तो तिरानवे सी आर का जो है कंपनी ने प्रॉफिट पोस्ट कर दिया है। अब बात करें करीब करीब यहाँ पे पैंतीस से छत्तीस सी आर के आसपास कंपनी और प्रॉफिट लेके आएगी नेक्स्ट क्वार्टर में, तो कहीं ना कहीं आप देखेंगे तो एक अच्छा खासा जो है प्रॉफिट ग्रो होता हुआ दिखेगा। करीब करीब पच्चीस से तीस परसेंट का प्रॉफिट जो है मुझे लग रहा है इजाफा आराम से जो है होता हुआ दिखेगा ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। तो एक बेहतर रिजल्ट और टॉप क्लास कंपनी का जो है ये रिजल्ट आपके सामने जो है आता हुआ दिखा है इस बार। और यहाँ पे अगर बात करें मैनेजमेंट की कमेंट्री किस तरीके से जो है आती हुई दिखी है, so they are expecting and they continue to see quicker recovery across industry with the business started reaching near pre-COVID levels and the economic activities began to normalize. In October, the demand pick up during the festive season and the index for industrial production registered strong growth, month-on-month growth, coupled with the higher e-way bill generation. However, in November, the e-way bill declined to five-month low as demand moderate after the festivities. The but recovery was again visible in the month of December. तो एक अच्छा खासा जो है परफॉर्मेंस कंपनी लेके आती हुई दिखी है। और इनका जो कंस्ट्रक्शन अभी चल रहा है गुड़गांव में, सॉर्टिंग सेंटर जो है ये गुड़गांव में बना रहे हैं और वो एज पर प्लान जो है चल रहा है। फुली ऑपरेशनल हो जाएगा वो फरवरी दो हज़ार बाईस से। और they would like to highlight that they will be the first B two B express deliver company in India to install conveyor belt system for heavy cargo at their Gurgaon sorting center, and this will help in reducing truck halting time by around forty percent, which will improve overall Operational efficiency during the quarter. They have also added five new branches, mainly in South and North region, to penetrate deeper in the key growing market. And their recently announced few new offerings are getting good traction among the customer, especially Rail Express, where they continue to see new customer acquisitions. तो कहीं ना कहीं कंपनी बेहतर परफॉर्मेंस दिखा रही है, टेम्परेरी इंपैक्ट जरूर देखने को मिलेगा थोड़ा कोविड ओमिक्रॉन के सीज में, ओमिक्रॉन की वजह से कहीं ना कहीं, लेकिन वो बहुत ही जल्दी जो है क्विकर रिकवरी आने की जो है चांसेस हैं आने वाले कमिंग मंथ के अंदर। तो कंपनी बहुत ही जो है एक स्ट्रॉन्ग नोट के साथ में जो है क्लोज करती हुई दिखेगी इस ईयर को, और आने वाली ईयर में भी जो एक बेटर परफॉर्म करती हुई दिखेगी आने वाले जो है सेशन के अंदर। तो यहाँ पे अगर बात करें स्टॉक के चार्ट पैटर्न की, तो हालांकि फिलहाल अभी देखेंगे तो स्टॉक जो है अभी इस समय पे एक लॉन्ग टर्म के ए एस एम में अभी जो है स्टॉक चला गया है, तो मेरे हिसाब से ये बहुत ही एक बेहतर समय है। हालांकि इस समय पे अभी आपको देखेंगे तो आपको वॉलेटिलिटी तो एक अच्छी खासी मिलती हुई दिखेगी, लेकिन यहाँ पे आपको वॉल्यूम बहुत कम दिखेगा अभी हाल फिलहाल स्टॉक के अंदर। तो लेकिन ये एरिया बहुत अच्छा है, यहाँ पे आप जो है स्टॉक में एक अच्छा खासा जो है एक एवरेज कर सकते हैं, या आप न्यू बाइंग भी जो है इसके अंदर कर सकते हैं, फ्रेश बाइंग भी जो है इसके अंदर बिल्कुल की जा सकती है। दो हज़ार इक्कीस के अंदर इसका लो था करीब आठ सौ बारह रुपए, आठ सौ पंद्रह रुपए के आसपास, और दो हज़ार इक्कीस में इसने जो है इसका हाई जो लगाया है दो हज़ार इक्कीस में पच्चीस सौ साठ रुपए के आसपास। तो एक अच्छा खासा लो से आप देखेंगे तो हाई तक जो है कंपनी का स्टॉक जो है जाता हुआ दिखा है। दो सौ परसेंट के आसपास का जो है कंपनी ने प्रॉफिट जो है एक दिया है करीब करीब आप देखेंगे तो लो से और हाई तक। और अभी भी देखेंगे तो स्टॉक अपने जो है अड़तीस पॉइंट दो परसेंट की रेजिस्टेंस को जो है रिटेन करने की कोशिश कर रहा है। ये करीब दो महीने से आप इसका अगर स्टॉप लॉस की अगर बात करें तो मेरे हिसाब से करीब जो निकल के आ रहा है वो है अट्ठारह सौ रुपए का। तो ये वाला जो एरिया है ये मुझे लगता है एक अच्छा एक स्ट्रॉन्ग जो है एरिया का जो है काम करता हुआ दिखेगा। अगर ये एरिया कहीं ना कहीं अगर ब्रेक होता है तो सेकंड जो एरिया जो निकल के आएगा वो निकल के आएगा सेवनटीन हंड्रेड के आसपास। मुझे नहीं लगता पहले तो वही ब्रेक होगा, और अगर होता भी है तो सेवनटीन हंड्रेड का जो है एरिया निकलेगा। स्टॉक बहुत ही मजबूत है, इसको जो है मेरे दिमाग से तो जो है हर फॉल पे लेना चाहिए। आगे बहुत ही अच्छा खासा काम लॉजिस्टिक डिपार्टमेंट जो है करता हुआ नजर आएगा। ये सेगमेंट जो है। बात करते हैं महिंद्रा लॉजिस्टिक की। इनकम के हिसाब से देखेंगे तो इनकम जरूर इनकी जो है बढ़ती हुई दिखी है year on year, quarter on quarter basis पे, लेकिन कहीं ना कहीं अगर देखा जाए तो ऑपरेटिंग एक्सपेंस ज्यादा बढ़ते हुए दिखे हैं। तो जैसी इनकम बढ़ी है उसी हिसाब से ऑपरेटिंग एक्सपेंस भी जो है बढ़ते हुए दिखे हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे। तो यहाँ पे अगर बात करें तो कहीं ना कहीं कंपनी जो है इतना प्रॉफिट नहीं लेके आ पाई है जितना प्रॉफिट जो है पिछली साल इस क्वार्टर में जो है लेके आई थी। तो इस बार का अगर प्रॉफिट की अगर बात करें तो कंपनी जो है साढ़े अठारह करोड़ के प्रॉफिट के सामने इस बार जस्ट ओनली पांच करोड़ का प्रॉफिट ही जो है पोस्ट कर पाई है, और क्वार्टर एंड क्वार्टर प्रॉफिट भी देखेंगे तो जस्ट हाफ रह गया है। तो कहीं ना कहीं एक बहुत ही डिस्टर्ब होती हुई दिख रही है ये कंपनी और इसमें अच्छा खासा फॉल भी जो है देखने को मिला है। और nine month on nine month basis पे देखेंगे तो कहीं ना कहीं एक बेटर परफॉर्म जो है करती हुई नजर आ रही है। साढ़े सोलह करोड़ के प्रॉफिट के सामने करीब करीब साढ़े तेईस करोड़ का प्रॉफिट अभी भी जो है इस समय पे जो है जो है ट्रेंड कर रहा है, तो अच्छा खासा प्रॉफिट है उसके हिसाब से देखा जाए तो। लेकिन quarter on quarter basis just half रहना और वो भी फेस्टिव सीजन में, तो ये कहीं ना कहीं जो है मार्केट देख के चल रही है कि आगे किस तरीके का बिहेवियर जो है स्टॉक में देखने को मिलेगा और किस तरीके की जो है इनकी आगे प्रॉफिटेबिलिटी आती हुई दिखेगी। तो इसको बिल्कुल आप नजरअंदाज ना करें, क्योंकि प्रॉफिट बहुत ही ज्यादा जो है सडन डाउन जो है जाता हुआ दिखा है इस क्वार्टर के अंदर और जस्ट हाफ, जबकि सेक्टर बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा है उसमें इसका इतना ज्यादा जो है प्रॉफिट डाउन जाने का क्या रीजन है वो आगे जो है पता पड़ता लगे पड़ेगा और कहीं ना कहीं जो है आप इस चीज को बिल्कुल जो है ध्यान में रखें। तो यहाँ पे अगर बात करें इसके चार्ट पैटर्न की, वो जो है मैं आपके सामने रखता हूँ। आप देख सकते हैं डीप कट जो है देखने को मिला है इसमें, और आज आपकी मार्केट में एक अच्छा खासा अपसाइड देखने को मिली है, इसके अंदर एक अच्छा खासा जो है डीप कट जो है देखने को मिला है। दो हज़ार इक्कीस में अगर बात करें तो स्टॉक का जो लो था वो था करीब चार सौ ग्यारह चार सौ पंद्रह रुपए के आसपास, हाई इसने लगाया है आठ सौ बीस आठ सौ पच्चीस रुपए के आसपास। पचास परसेंट के रेजिस्टेंस को कट करके स्टॉक जो है उसके नीचे निकलने की कोशिश कर रहा है। तो पहला सपोर्ट जोन तो करीब पाँच सौ सत्तर के आसपास का है। पाँच सौ सत्तर अगर ये ब्रेक करता है तो यहाँ से जो है और ये डाउनफॉल जाता हुआ, डाउन और जाता हुआ दिखेगा। अगर मेरे हिसाब से तो ये है कि आप इसको थोड़ा फिलहाल के लिए जो है छोड़ सकते हैं या यहाँ से जो है आप अपनी स्टेक को थोड़ा कम कर सकते हैं। और अभी मेरे हिसाब से जो है शॉर्ट टर्म के हिसाब से जो है आप इसमें भी एंट्री ना लें, लॉन्ग टर्म के हिसाब से आप लेने की सोचें अगर आप लेना भी चाहते हैं। और कहीं ना कहीं आप इसको छोड़ के अदर कंपनी को भी जो है ले सकते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं एक ज्यादा डिस्टर्बेंस जो है देखने को मिल रही है। और अब ये कब तक जो है, अगर यहाँ से अगर रिवाइवल होता है पाँच सौ सत्तर के अगर नीचे नहीं जाता है, आप एक छोटा सा स्टॉप लॉस लगा लें पाँच सौ सत्तर का, अगर उसके नीचे नहीं जाता है फिर तो ठीक है, अगर उसके नीचे जाता हुआ दिखता है तो कहीं ना कहीं थोड़ा सा ये गहरा सकती है इसमें और जो है बिकवाली। तो अपना भी एनालिसिस एक बार जरूर कर लें, उसके बाद ही स्टॉक को बाई सेल या होल्ड करें। Thank you.